ब्रेक के बाद आपका स्वागत है कांगडा जिलक के धर्मशाला में 17 सरकारी स्कूलों में बहतर शेर्चनिक सुरुदा के साथ इस साल के अन्ट तक का मॉडल स्कूल के रूप में विक्सित करने के लिए आधार शीला प्रोजेक्ट का शुबारण हुआ है इस बबाद R.E.C. Foundation ने जिला प्रशाशन के साथ M.O.U. भी साइन किया है इस प्रोजेक्ट के तहर तर R.E.C. Foundation की ओर से 3 करोड 8 लाग की राशी वियर की जाएगी प्रोजेक्ट के तहर परतेक शिक्षा खंड में एक एक प्राइमरी स्कूल चैनित किया जाएगा जबकि प्रेवविक तोर पर धर्मचाला में एक हाई स्कूल और एक सीने स्केंडी स्कूल को विच्चे नित किया जाएगा धर्मचाला जिला के 17 स्तिरकारी स्कूलों में बहतर सेक्षनिक शुभदाओं के साथ इस साल के अंतक मॉडल स्कूल की रूप में बिक्सित करने के लिए आधार शिला प्रोजेक्ट आरम होगा इस बाबत आर ईसी फांडेशन ने जिला परशासन के साथ MOU भी साइन किया इस प्रोजेक्ट के तहएगा प्रधेक शिक्षा खंड में एक एक प्राइमरी स्कूल चेनित किया जाएगा जबकि प्रोध्योगिक तोर पर धरमशाला में एक हाई स्कूल तथा एक सीनिर स्केंडरी स्कूल चेनित किया जाएगा चेनित प्राइमरी स्कूलों में सबंदित एस्रियम परतिक सप्ता में कम से कम तीन गंटे बच्चों के सेक्शनिक सुधार के लिए समय देंगे तथा इन स्कूलों में विद्यार्तियों का मार्ग दर्शिन भी करेंगे इसके साथ ही जन सहे वक्ता भी शुनिश्चित की जाएगी आधार शिला प्रोजेक्ट में चेनिट स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम, बवन की मरमत, लाइब्रेरी, प्रयोग शाला तथा मैट लाइब के निर्मान का भी प्राबदान किया जाएगा ताकि बच्चों को बहतर सेक्शनिक बातावरन मिल सके डी सी कांगरा राकेश कुमार प्रज़ापती ने बताया कि जिला मैं शिक्षा के गुणबता में सुधार हो सके इसके लिए जिला प्रशासर ने एक प्रोजेक्ट आधार शिला स्विक्रित किया है प्रोजेक्ट के तहट ब्लॉक्स तरपर एक-एक प्राइमरी स्कूल को म मॉडल बनाया जाएगा पाइलेट प्रोजेक्ट के तहट इस साल के अंतक परियास रहेगा कि जेने स्कूल मॉडल बने प्राइबट स्कूल में बच्चों जा रहे हैं वो हमारे सरकारी स्कूलों में आकर पढ़ाई करें साथ ही इसमें दो एक हमें उस्कूल इक हाई स्कूल है और एक सीळसेटरी स्कूल है, उसको मौडल बनाने की परक्रेइल शरू की है. हमारी कोशिस है कि इनकी जो स्कूल्स हैं इनमें जो भूल भूत जो धाचा है हमारा इंफरस्ट्रक्चर है उसमें बढ़ोत्री हो जैसे स्मार्ट क्लासेज हो अच्छे लैब्स हो अच्छा खेलने का मैदान हो बैटने का अच्छा जरिया हो और साथी साथ जो बच्चों के यूज के ट्वालेट्स हैं और और जो इन्फरस्ट्रक्चर है उसको उसमें बढ़ोत्री की जाए है दो तरह की चीज़े हैं जो हम करने जाना है पहले तो क्योंकि अकेले हैटकॉर्टर से इसको मनिटर करना असान नहीं था तो हमने जितनी भी हमारे एजुकेशनल ब्लॉ हैं जिन्होंने इच्छा जाहिर की है क्योंकि जब हम प्रोजेक्ट इस प्रोजेक्ट को कंसीव कर वेंते हैं